हे गाइस, सबसे पहले तो एक ही बात कहूँगा कि आप सभी की प्रोविजनल मेरिट लिस्ट जारी हो गई है और हमारी मेहनत भी रंग लाई है, ठीक है। हमने मेल किया था, मैंने खुद मेल किया था। ओवरऑल आज मैं रिप्लाई पर भी आंसर डालने वाला था, मेरे को रिप्लाई भी मिल गया था, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा प्रूफ तो आपके सामने है। फाइनली आप सभी की प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आ गई है। आप सभी को वीडियो पूरा देखना है, फुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन दे रखी है आपको क्या कुछ करना है प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आने के बाद, ठीक है। आप सभी का जो शेड्यूल है, जो काउंसलिंग का शेड्यूल है, कैप राउंड वन, आपको किस प्रकार फॉर्म फिलअप करना है, सब कुछ इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। तो वीडियो अंत तक देखिएगा, आपको सब कुछ प्रोसेस यहाँ पर पता चलने वाली है। आपको डीडी, आपको चेक कैसे बनाना है, देन वन आपका cap round one choice filling form आपको किस प्रकार फिलअप करना है, सब कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। और हाँ, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यानी कि आपको up to your selection in your best college आपको सारी कुछ यहाँ पर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपको पूरा एंड तक वीडियो वॉच करना है। Hey guys, welcome to channel A one academy, जहाँ Bsc Nursing रिलेटेड हर एक अपडेट आपको विद जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। और जैसे मैंने कहा था, आप देख सकते हो यहाँ पर फाइनली आप सभी की जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है जारी हो गई है और साथ में एक नोटिस भी आई थी। और आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, जैसे मैंने कहा था, मैंने मेल भी किया था और स्टूडेंट ने भी मेल किया था। ओवरऑल आज फाइनली आप सभी की मेरिट लिस्ट जारी हुई। जैसे मैंने कहा था कि इस वीक यानी कि अगस्त के ये जो वीक चल रहा है, इसी वीक में यानी कि within one two three days आप सभी की मेरिट लिस्ट आ जाएगी। और फाइनली आज यहाँ पर प्रोविजनल मेरिट लिस्ट जारी हो गई है। यस गाइस, आपको देख लेना है आपकी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट, लेकिन वीडियो पूरा देखिएगा। जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताइए विथ नोटिस में आपको यहाँ पर पूरी क्लियर कट बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो वीडियो पूरा देखिएगा और फिर जाकर अपनी मेरिट लिस्ट चेक कीजिएगा। मैं आपको विथ यहाँ पर लाइव चेक करके बताता हूँ आपको क्या कुछ देखना है और क्या कुछ पॉइंट ध्यान में रखना है, वह भी आप आ, सुन लो एक बार, ठीक है। सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है। ऑफिशियल वेबसाइट पे आते ही आप सभी को यहाँ पर जो कि नोटिस नंबर यहाँ पर ट्वेल्व आपको दिख रहा है, जहाँ पर आपको कैप राउंड वन के लिए पूरी नोटिस दे रखी है। देन वन आप देखिए ऊपर आपको प्रोविजनल जो कि स्टेट मेरिट लिस्ट लगी हुई है, महाराष्ट्र स्टेट की Bsc nursing C E T two thousand twenty three की मेरिट लिस्ट है। अब किन किन छात्रों का नाम है विद परसेंटाइल मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले प्रोविजनल मेरिट लिस्ट मैंने डाउनलोड की है, वो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। आप देखिए पूरी provisional merit list with name of student, आप देखिए यहाँ पर क्या कुछ दिया है। यस, आपको देखने को मिल जाएगी, लेकिन वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिल सके। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर name of candidate, gender, category और उनका N R N R I तो नहीं दिया है, लेकिन Maharashtra B S C nursing C E T two thousand twenty three percentile score यहाँ पर दे रखा है, यानी कि आपको कितना परसेंटाइल मिला है। ओनली एक छात्र है जिनको हंड्रेड परसेंटाइल मिला है। तो पूरी लिस्ट है, आप देख सकते हो यहाँ पर लगभग टू सिक्स सिक्स पेज का पूरा pdf है विथ ओवरऑल सभी स्टूडेंट के नेम यहाँ पर है। सबसे पहले तो आपको कितने परसेंटेज मिले हैं मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेक श्योर अपना ड्रीम कॉलेज ज़रूर लिखिएगा। अब बात आती है यहाँ पर नोटिस की, ठीक है ना। इसके ऊपर मैं एक और एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। लेकिन सबसे पहले जो नोटिस आई हुई है, ठीक है, आपके कैप राउंड रिगार्डेड, वो भी मैं आपको बता दूँ। तो वीडियो पूरा देखिएगा, मैं आपको पहले से बता रहा हूँ, ठीक है। यस गाइस, तो नोटिस बहुत इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो आपका शेड्यूल कैप राउंड वन के लिए क्या कुछ है, डेट्स क्या है, एक्टिविटी और डेट्स के साथ यहाँ पर आपको दे रखा है, ठीक है। आप देखिए including government, private, unaided, minority nursing colleges for academic year 2023-24। अब फाइनली स्टूडेंट को यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर एक्टिविटी और डेट्स दे रखे हैं। अब क्या कुछ होने वाला है, किस तारीख को क्या कुछ होने वाला है, या सब कुछ दे रखा है। मैं इस पर स्पेशल वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। इन शॉर्ट मैं आपको बता देता हूँ क्या कुछ रहने वाला है। सबसे पहले आप देखिए publication of combined common provisional, जो कि आज आपकी प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आई है, ओनली प्रोविजनल मेरिट लिस्ट, ये आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट नहीं है, ठीक है। तो देखिए प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आज पब्लिश है। Then one grievance through online ticket, आपको क्या कुछ करना है मैं आपको बता दूंगा। सबसे पहले मैं आपको डेट्स यहाँ पर कंफर्म करा दे रहा हूँ, ठीक है। आप देखिए अठारह तारीख से लेकर उन्नीस तक अप टू साढ़े पाँच पी एम, ठीक है, up to five thirty P M आपको यहाँ पर ग्रीवियंस थ्रू ऑनलाइन टिकट में एक किस प्रकार आपको करना है मैं आपको इसके ऊपर एक वीडियो बनाने वाला हूँ जल्द ही। तो आप ओनली चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। और हाँ, जिन छात्रों ने अभी तक पेड काउंसलिंग परचेस नहीं की है वह लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ओनली फोर नाइन नाइन अभी ऑफर चल रहा है, फोर नाइन नाइन रुपीज़ में आप यहाँ पर पेड काउंसलिंग परचेस कर सकते हो। अप टू एंड आपको हमारी टीम पूरा सपोर्ट करेंगी और आपके जो यहाँ पर पसंदीदा कॉलेज है, एम आपका जो है कि मेरे को यही कॉलेज चाहिए, ठीक है, प्राइवेट हो या फिर गवर्नमेंट, आपको परसेंटाइल कितने ही हो वो मायने नहीं रखता। अगर आपको प्राइवेट चाहिए और आपको 45 परसेंटाइल भी है तो आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, वो हमारी जिम्मेदारी है, हमारी टीम की जिम्मेदारी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप सभी को अगर पेड काउंसलिंग परचेस करनी है तो नीचे लिंक दे रखी है, उस पर जाकर काउंसलिंग परचेस कर लीजिए। विद इन वन आवर आपको हमारे टीम के माध्यम से ओवरऑल कॉल किया जाएगा, ठीक है। तो आप देखिए ग्रीवेंस थ्रू ऑनलाइन टिकट आपको 18 और 19 जो कि डेट है कल की ही साढ़े पाँच बजे तक आपको यहाँ पर ग्रीवेंस थ्रू ऑनलाइन टिकट वो सब कुछ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। Then final merit list, अभी तक प्रोविजनल मेरिट लिस्ट ही आई है, फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी फिर आपने यह प्रोसेस करने के बाद ट्वेंटी फर्स्ट को, ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट जारी होगी। Then one आपको ऑनलाइन प्रेफरेंस करना होगा और यह इंपॉर्टेंट बात होती है, आपको किस प्रकार चॉइस फिलिंग करनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपने थोड़ी सी गलती की है तो आप ओवरऑल परसेंटाइल होकर भी अपना पसंदीदा कॉलेज नहीं मिल पाएगा आपको, यह बात अपने ध्यान में बैठा लीजिए, ठीक है। Then one आप देखिए जो कि ऑनलाइन प्रेफरेंस आपको तारीख मिलेगी ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त, ट्वेंटी थर्ड अगस्त तक, okay. Then one declaration of selection list for cap round one, फिर डिक्लेरेशन होगा कैप राउंड वन का जो कि ट्वेंटी फोर अगस्त को है। और फाइनली आप देखिए जो कि physical joining and filling status retention form with all original document and आप देखिए जो कि फीस भी आपको भरनी होगी, डीडी हो या फिर चेक हो। तो फाइनली यह जो है आपका कैप राउंड वन में जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है उस कॉलेज अलॉट के साथ आपको ज्वाइनिंग करनी पड़ेगी डीडी या फिर चेक बना के। उस पर भी मैं एक न्यू वीडियो पब्लिश कर दूंगा कि आपको डीडी या फिर चेक उसके रिगार्डेड इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, जो कि है पच्चीस अगस्त से ट्वेंटी नाइन अगस्त तक। तो आप सभी को यह एडमिशन डेज़ के लिए चार डे चार डेज़ मिलते हैं और आपका जो फाइनली डिक्लेरेशन डिक्लेरेशन होगा कैप राउंड वन का वो ट्वेंटी फोर अगस्त को है। तो इस पर मैं और एक वीडियो बनाऊंगा with proper information, genuine information, आपको क्या कुछ करना है। हाल फिलहाल में आप अभी फोर नाइन नाइन का जो ऑफर चल रहा है उससे परचेस कर लीजिए। विद इन वन आवर टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी। और गाइस फाइनली जैसे मैंने कहा है वैसे ही हुआ है, आप सभी की प्रोविजनल मेरिट लिस्ट जारी हो गई है। मैंने कहा था, हमने मेल भी किया था, आपने भी किया था और फाइनली हमें उनका ओवरऑल आंसर रिप्लाई मिल गया, जो आप यहाँ पर ऑनलाइन देख पा रहे हो, ठीक है। तो चलिए गाइस नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करिए, बहुत जल्द मैं आपके लिए एक ओवरऑल फुल जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के साथ आपको क्या कुछ काउंसलिंग प्रोसेस में करना है, ओवरऑल प्रोसेस क्या है, सब कुछ बताने वाला हूँ। तो मेक श्योर सब्सक्राइब नाउ.